हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो का बात करेंगे कि यहाँ पे हम Transfer Family kaise kar सकते हैं, या फिर member को कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यहाँ पे member transfer की जो है नई प्रोसेस आ चुकी है। आज इस नई प्रोसेस के बारे में हम बताने वाले हैं। इससे पहले मैं आपको बता दूं, हमारे चैनल ने एक नया कॉन्सेप्ट शुरू किया है। अब आपको जो भी हम जो प्रोसेस आपको वीडियो के अंदर बताते हैं वही प्रोसेस आपको नीचे पीडीएफ के अंदर Full Process बता देंगे। पीडीएफ के अंदर स्टेप बाय स्टेप चीज़ें बताई हुई है। आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, Google Drive के रूप में हमने दे रखा है, वहाँ से सारी चीज़ें आप देख सकते हैं स्टेप बाय स्टेप। वहाँ पे पूरा पीडीएफ दे रखा है, उस पीडीएफ पे जा सकते हैं आप, वहाँ पे आप जाके पूरा प्रोसेस देख सकते हैं। उसके अंदर हमने Full Process बताया हुआ है और सेम जो हम यहाँ पे वीडियो के अंदर दिखाते हैं वही प्रोसेस हम यहाँ पे पीडीएफ के अंदर भी दिखाते हैं। अब दोस्तों हम चलते हैं, जैसे यहाँ पे हमें फैमिली ट्रांसफ़र करनी है तो ई मित्रा के अंदर भी Transfer Family का ऑप्शन है, जहाँ पर किसी का भी हम ट्रांसफ़र कर सकते हैं। क्योंकि यहाँ पे अब ट्रांसफ़र करेंगे जिनकी एस एस ओ I D है, जिनका यहाँ पे लिंक है Jan aadhar card number जिस एस एस ओ के साथ, उसी एस एस ओ से हम ट्रांसफ़र कर सकते हैं, उसी, अम, फैमिली का कर सकते हैं। यहाँ पर हम उसी फैमिली का करें जिस फैमिली का हमें, जिस फैमिली से हमें member को ट्रांसफ़र करना है उसकी एस एस ओ I D चाहिए। ये बिना ई मित्रा के मैं आपको बता रहा हूँ, जिस फैमिली से आपको, जिस फैमिली से member को ट्रांसफ़र करना है और जिस फैमिली के अंदर ट्रांसफ़र करना है उसकी यहाँ पे आपको रसीद संख्या है आपके पास होनी चाहिए। ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों यहाँ पे हम सिटीजन फैमिली ट्रांसफ़र के ऊपर क्लिक करेंगे। यही ऑप्शन ई मित्रा के अंदर भी है। ई मित्रा के अंदर यहाँ पे Transfer Family है। Transfer Family के ऊपर आप वहाँ पे क्लिक करते हो तो वहाँ पे आपको रसीद संख्या डालनी पड़ती है। हम जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे, इसके बाद में यहाँ पे रसीद संख्या है वो आ जाती है और ई मित्रा के ऊपर आपको यहाँ पे रसीद संख्या डालनी पड़ेगी। इसके अंदर लिखा हुआ है जिस परिवार से स्थानांतरण होना है, मतलब जिस परिवार से इंसान स्थानांतरण होना है। उससे पहले आपको बता दूं कि यहाँ पे जिस सदस्य को हम स्थानांतरण कर रहे हैं और प्लस यहाँ पे जिस सदस्य को हम स्थानांतरण कर रहे हैं उस सदस्य की फुल केवाईसी होनी चाहिए, आधार केवाईसी होनी चाहिए। यदि उसकी आधार केवाईसी नहीं है तो आप ये चीज़ें काम नहीं कर पाए, उस काम नहीं ले पाएंगे। और उस सदस्य की यहाँ पे फुल केवाईसी होनी चाहिए, मतलब केवाईसी होनी चाहिए, आधार केवाईसी होनी चाहिए। अब दोस्तों हम यहाँ पे रसीद संख्या डालेंगे, इसके बाद में खोजे पे क्लिक करेंगे। जैसे हम दोस्तों खोजे पे क्लिक करते हैं तो हमारे सामने आ जाता है आधार बेस ऑथेंटिकेशन। यहाँ पे हम एग्री ही रखेंगे, फिर ओके पे क्लिक करेंगे। सेम यहाँ पे आधार ऑथेंटिकेशन है। ठीक है, इसके बाद में यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आ जाता है सारे सदस्यों की जो है यहाँ पे डिटेल्स आ जाती है, जो कि 18 वर्ष से ऊपर होते हैं उन्हीं की यहाँ पे डिटेल्स आती है। यदि 18 साल से कोई छोटा member है तो उसकी डिटेल्स यहाँ शो नहीं करेगी। अब दोस्तों एक सदस्य को हम सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे टिक करेंगे, चेक मार्क पे राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे ई के वाई ई आधार के वाई सी पे क्लिक करेंगे, क्योंकि यहाँ पे हमें वेरीफाई करना पड़ेगा। उस member को आप सेलेक्ट कीजिए जिससे हम ओ टी पी ले सकते हैं, यहाँ पे बायोमेट्रिक ले सकते हैं, जो ऑप्शन हो। ई मित्र वाले भी इस वीडियो को ध्यान से देखें, उनके उनके भी ये सेम प्रोसेस होने वाला है। इसके बाद में यहाँ पे आधार ऑथेंटिकेशन कर लेंगे, जो कि ओटीपी यहाँ पे बायोमेट्रिक मैंने आपको बता दिया, या आइरिस। यहाँ पे हम ओटीपी का ऑप्शन यूज़ ले रहे हैं और यहाँ पे चेक मार्क पे क्लिक करें, जो घोषणा है उसको यहाँ पे एक्सेप्ट करें। उसके बाद में ओटीपी भेजे, उसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे हम ओटीपी को एंटर करेंगे और ओटीपी मान्य करें, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से ओटीपी मान्य करें के ऊपर क्लिक करेंगे तो लोडिंग का पेज आएगा। इसके बाद में यहाँ पे उस उस यहाँ पे परिवार का जो है रसीद संख्या डालना है, जिस परिवार के अंदर हमें member को ट्रांसफ़र करना है, member को वहाँ पे उसके अंदर स्थानांतरण करना है उसके अंदर, तो उस जो फैमिली है उसका यहाँ पे रसीद संख्या मैं डाल दूंगा। इसके बाद में फिर से उस फैमिली को वेरीफाई करना पड़ेगा। इसके लिए सेम प्रोसेस रहने वाली है, आपको ओके पे क्लिक करना, एग्री पे तो रहेगा ही क्लिक। ओके पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे उस फैमिली की डिटेल्स शो हो जाएगी जो कि 18 वर्ष से ऊपर होगा होगा उसी की यहाँ पे डिटेल्स है वो शो होगी। इसके अंदर यहाँ पे एक member को हम सेलेक्ट करने के जिससे पॉसिबल है कि ओटीपी यहाँ पे बायोमेट्रिक से ऑथेंटिकेशन हो सके, पॉसिबल होना चाहिए, इसको सेलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पे ई के वाई सी आधार पे क्लिक करेंगे। इसके बाद में आधार से ओटीपी का ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे, चेक मार्क पे राइट क्लिक करेंगे, ओटीपी भेजे इसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर ओटीपी एंटर करेंगे, ओटीपी मान्य करें, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे हमारे सामने पूरा पेज ओपन हो जाता है जो कि स्थानांतरण का ओपन हो जाता है। इसके अंदर यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर खुला खुला लिखा हुआ है, जिस सदस्य को स्थानांतरण करना है करना है उनकी आधार केवाईसी अनिवार्य है। इसके सत्यापन के बिना आप उस सदस्य को स्थानांतरित नहीं कर सकते। मतलब इसने क्या कहा है कि जिस सदस्य का फैमिली केवाईसी कर रहे हैं तो इंस्टेंट आप जैसे हाथों हाथ ही फैमिली केवाईसी कर रहे हो, हाथों हाथ ही ट्रांसफर करने की कोशिश कर रहे हैं तो ये नहीं होगा। इसके लिए आपको वेरीफाई होनी, सत्यापन होना जरूरी है। उसका सत्यापन हो चुका है मेरा, यहाँ पे हो चुका है। यहाँ पे हम क्या है, परिवार ट्रांसफर नहीं कर रहे, सदस्य ट्रांसफर कर रहे। यहाँ पे ये ऑप्शन है। कई बार क्या होता है, यहाँ पे परिवार का ऑप्शन सेलेक्ट हो जाता है। यदि किसी यहाँ पे हम जो है मुखिया को ट्रांसफर कर रहे हैं, यहाँ पे उस फैमिली को पूरा ट्रांसफर कर रहे हैं किसी जन आधार कार्ड के अंदर, तो यहाँ पे हम जो है यहाँ पे फैमिली परिवार स्थानांतरण वाला ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं। यहाँ पे आप ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते थे। और जिस परिवार से स्थानांतरण होना है उसकी रसीद संख्या यहाँ पे शो हो जाएगी। जिससे होना है उसका यहाँ पे हम, हम चेक मार्क पे क्लिक करने के, जैसे इस member को हम सेलेक्ट कर रहे हैं, इसको हम ट्रांसफर कर रहे हैं। यहाँ पे क्या है कि मुखिया से क्या संबंध होने वाला है, जैसे उस मैं जो रसीद संख्या है उस परिवार के अंदर जाएगी तो उसके अंदर यहाँ पे क्या उसका संबंध होने वाला है। हमने यहाँ पे फादर इन लॉ रखा है, फादर इन लॉ या मदर इन लॉ जो भी देखा है। उसके बाद में यहाँ पे कमेंट आपको लिखना है, रिमार्क लिखना है। हमने लिखा है मैरिज, उसके बाद में नीचे भी यहाँ पे रिमार्क हमने मैरिज सेलेक्ट कर दिया। इसके बाद में यहाँ पे आपको मैरिज सर्टिफिकेट है यहाँ पे अपलोड कर लेना है। इसके बाद में यहाँ पे आपको बता दूं जिस परिवार के अंदर ट्रांसफर कर रहे हैं उसकी डिटेल्स यहाँ पे आपके सामने शो हो जाएगी। ये आपको देख लेना है एक बार की डिटेल्स है, मैं क्योंकि आपने वेरीफाई किया इसमें तो कोई डिट इसमें तो कोई शंका की बात नहीं है कि ये डिटेल्स गलत होगी, यहाँ पे डिटेल्स होगी वो सही होगी। इसके अंदर ही यही जो है मेंबर आपने जो यहाँ पे मेंबर सेलेक्ट किया है वो इसके अंदर ट्रांसफर होगा। इसके बाद में आप देखिए यहाँ पे हमने रसीद से जो अपलोड कर दिया मैरिज सर्टिफिकेट, इसके बाद में स्थानांतरण करें, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का पॉपअप आपके सामने आ जाता है। इस पॉपअप के अंदर लिखा हुआ है कि चयन किए गए सदस्य को सदस्य स्थानांतरण किए कर दिए जाएंगे, ठीक है। आप सुनिश्चित करें करते रहे, ठीक है, करते हैं। ओके पे क्लिक करेंगे। जैसे कि ओके पे क्लिक करेंगे तो सुनिश्चित हो जाता है और ये सदस्य है सफलतापूर्वक है स्थानांतरित हो जा उनसे स्थानांतरित हो जाता है उस फैमिली के अंदर जो नीचे यहाँ पे रसीद संख्या दे रखी है उसके अंदर इसके अंदर ट्रांसफर हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे क्या हाथों हाथ ही ये हमारा ट्रांसफर हो जाएगा। यहाँ पे देखिए एक लिखा हुआ है कि सदस्य स्थानांतरण हो चुका है, लेकिन आपको बता दूं ये हाथों हाथ आपका जो है इंस्टेंट यहाँ पे ट्रांसफर नहीं होने वाला है। इसके लिए वेरीफाई होगा ग्राम सेवक लेवल, फर्स्ट लेवल, उसके बाद में बीडीओ लेवल, विकास अधिकारी लेवल, और वो यहाँ पे वेरीफाई करेंगे। इसी के बाद में अनुलिपिकरण होगा, उसके बाद यहाँ पे इस परिवार के अंदर है जो ये सदस्य ट्रांसफर होने वाला है, पहले ये ट्रांसफर नहीं होने वाला है। अब आपको बता दूं जब आप दोबारा ट्राई करेंगे ट्रांसफर करने की तो यहाँ पे वो सदस्य शो करने वाला नहीं है, यहाँ पे सदस्य ये शो करने वाला नहीं है। मान लो ये जो है रिक्वेस्ट चली गई है ग्राम सेवक के पास, ग्राम सेवक ओके कर ही देगा। यहाँ पे आपको मैरिज सर्टिफिकेट है, मैरिज सर्टिफिकेट अपलोड करते हो सही तरीके से, जो चीज़ें यहाँ पे अपलोड करते हो और यहाँ पे सही तरीके से आप सेलेक्ट करते हो तो यहाँ पे जो है वेरीफाई हो जाएगा। ग्राम सेवक वेरीफाई करेगा, उसके बाद में वीडियो वेरीफाई करेगा और उसके बाद में जो आपका सदस्य है इस फैमिली के अंदर अंदर देखने को मिल जाएगा। ये कोई सात दिन का प्रोसेस रहता है, सात दिन वर्किंग डेज रहता है, ये लगभग पाँच दिन में ही कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद में ये सदस्य यहाँ पे शो करने लग जाता है इसके अंदर। तो दोस्तों इस वीडियो में बस नहीं, और वीडियोस के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और आपको बता दूं फैमिली स्टेटस के अंदर इनका शो स्टेटस नहीं होता है, इस बार स्थानांतरण का स्टेटस शो नहीं हो रहा है, ठीक है। कोई इश्यू हो सकता है यहाँ पे आगे आपको मैं जैसे ही ये इन्फॉर्मेशन मिलती है इसके बारे में तो आगे मैं आपको अलग से एक वीडियो बनाकर उसके अंदर सारी इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, और वीडियोस के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आगे एक और वीडियो आ रहा है स्प्लाइट फैमिली का, स्प्लाइट फैमिली भी यहाँ पे जो जैसे इस सदस्य को मैंने स्थानांतरित किया है तो इसका स्प्लाइट भी मैं करने वाला हूँ। तो सारी प्रोसेस आगे अगले वीडियो के अंदर स्प्लाइट वाली स्प्लाइट वाली भी वीडियो आ रही है, तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, जय हिंद, जय भारत।